नमस्कार, स्टेप अप में आपका स्वागत है। मैं हूं आकांक्षा। यदि आपकी आदतें अच्छी हैं तो आपके उदाहरण दूसरों को दिए जाएंगे और यदि आपकी आदतें खराब है तो आपको दूसरों का उदाहरण दिया जाएगा। आम जिंदगी में ऐसा होता ही है। तो लत जो लगती है अच्छी चीजों की रहे तो बहुत अच्छी बात, और कभी बुरी लग जाए तो बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो आज इसी विषय पर बात करेंगे और इसी विषय पर बात करने के लिए हमारे एक्सपर्ट आ चुके हैं। तो चलिए करते हैं स्वागत सैयद फाजिल सर का। बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
Thank you so much.
जी सर, सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे ये जो लत लगती है, ये जो आदतें लगती है, ये आ, कारण क्या होते हैं इसके?
एडिक्शन जो है ये एक क्रॉनिक और कंपल्सिव किसी सब्सटेंस या एक्टिविटी के लिए जिसका साइकोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल इफेक्ट हो और एक डिफाइंड लॉसेस है, उसमें नुकसान भी होंगे, और वो जो अगर ऐसा होता है तो ये एक हम एडिक्शन बोल सकते हैं।
हम्म। जी।
अब सवाल ये होता है कि एडिक्शन क्यों होता है?
हम्म।
तो देखिए, जनरली हम देखते हैं कि इसका जो टाइम फ्रेम है, एक तो ये है कि आइसोलेटेड हैं आप, स्ट्रेस्ड हैं आप, और आपका बोर्डम पीरियड है लाइफ का, या फेलियर है, या कोई तरह का आपको इमोशनल एक सेटबैक मिला है, हाँ, जिंदगी में जो आप खुश नहीं है, ये सारे स्पैन है जहां पर किसी चीज से आप एडिक्ट हो सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी, तो सर जिस तरह की एडिक्शन की आपने बात की, ये तो एक उम्र के बाद समझ में आता है कि बोर्डम आ रहा है लाइफ में या फिर तनाव है जीवन में। आजकल हमने देखा है बहुत छोटे बच्चे भी एडिक्ट हो जाते हैं, खासतौर पर मोबाइल पर या फिर स्क्रीन के एडिक्शन उनको बहुत जल्दी हो जाती है। इसकी वजह क्या है?
हाँ, ये तो ये जो आपने कहा ये है प्रैक्टिस्ड है, तो जो चीज़ आप बार बार यूज करेंगे तो उससे भी आप एडिक्ट हो जाएंगे। और दूसरा, जो बहुत छोटे बच्चे, जो आपने देखा होगा, जो छोटे बच्चे भी आजकल नशा कर रहे हैं, तो उनको नहीं पता है ना कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन जब एक बार वो करते हैं तो मैं जैसे बताया कि कंपल्सिव क्रॉनिक डिमांड है ये, तो वो फिर ब्रेन मांगता है उस चीज को उस वक्त नहीं करने से, अगर वो वो नहीं करेंगे उस समय, जैसे बच्चे अगर मोबाइल नहीं यूज करेगा तो उसको एक नुकसान दिखेगा, उसको एक बिहेवियरल पैटर्न उसका खराब होगा, वो थोड़ा इरिटेशन हो जाएगा उसको, थोड़ा सा वो एग्रेसिव हो जाएगा, तो वो उस चीज के ना होने के लिए उनको वो चीज चाहिए।
हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो ये जो छोटे बच्चे हैं वो इसलिए हमें अगर एडिक्शन से रोकना है उन बच्चों को तो हमें उनकी एक्टिविटी को हमेशा वॉच करना है और कौन सी एक्टिविटी में वो एडिक्ट हो रहे हैं वो देखना है, और उसके लिए उनको कोई दूसरा पॉकेट या कोई दूसरा आउटलेट उनके लिए हमें अल्टरनेटिव देना चाहिए।
जी सर। जी। जी। जी सर, अक्सर हमने देखा है कि बिहेवियर जो एडिक्शंस है ना, ये काफी बदले हुए हैं। पहले बहुत सम्मान किया करते थे बड़ों का बच्चे, आजकल जो बिहेवियर एडिक्शन है वो बहुत अलग तरह का है। बच्चों का अपना एक सोशल एरा जो है वो इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पर है, वो सोशल होना ही नहीं चाहते या आसपास अपने प्रेजेंट लोगों को वो एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, उनका रिएक्शन बहुत अलग तरह का मिलता है। तो इसकी वजह क्या है?
वर्चुअल वर्ल्ड से जब आप कम्युनिकेट करते हैं तो आपको ना उनका दबाव आप पर नहीं रहता है।
जी। हम्म।
जैसे अगर मैं कोई फिल्म देख रहा हूँ तो वो हीरो जो भी जो दिख, कैरेक्टर दिख रहे हैं उस कैरेक्टर का कोई बड़ा इंपैक्ट मुझ पर नहीं पड़ता, क्योंकि वो मैं जानता हूँ कि वो मुझे कुछ कमांड नहीं कर पाएगा।
जी। हम्म।
लेकिन जब हम रियल वर्ल्ड में जब हम जो कम्युनिकेट करते हैं तो हमें लगता है कि बहुत सारे डूज एंड डोंट आएंगे, हमें बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन जब मैं मूवी देखता हूँ तो हमें कोई बात का ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
मैं कैसे भी देखूँ, वो हीरो निकल के नहीं बोलेगा ठीक से बैठो, वो ये नहीं बोलेगा ये करो, बंद कर दो, अभी चालू कर दो।
जी।
तो no dos and no don't no commands है। जब रियल वर्ल्ड से बच्चे हमारे बातचीत करते हैं तो वहाँ कमांड है, डूज एंड डोंट्स है, इसलिए शायद वो घबराते हैं या उनका बिहेवियर खराब हो जाता है जब वो लोगों से बात करते हैं।
हम्म। जी। जी सर, बहुत बार ऐसा होता है जब हार्मोनल चेंजेस होते हैं बच्चों में तब स्ट्रेस काफी ज्यादा हमें नजर आता है, उनका बिहेवियरल चेंजेस भी हमको उस समय काफी नजर आते हैं, तो इस समय पेरेंट्स की क्या भूमिका होगी?
इस वक्त में आपको बच्चे को एक तो यह है कि थोड़ा पहले से बताना चाहिए कि इस एज में ऐसा होता है, ऐसा हो रहा है क्या।
हम्म।
तो आप अगर पहले पूछ लेंगे तो वो आपको बताएगा और उससे आप बातचीत करेंगे और फिर बताएंगे कि ऐसा सिम्टम आपको हो रहा है तो उसका ये कारण है।
जी। हम्म।
अगर आप उससे थोड़ा बातचीत कर लेंगे या अगर आप बात नहीं कर पाएंगे तो आप किसी मनोवैज्ञानिक से बात करवा देंगे तो वो उसको बताएगा कि ऐसा ऐसा हो रहा है, ये एक बॉडी का ट्रांजिशन पीरियड है, ट्रांजिशन पीरियड है, जैसे पतझड़ आते हैं तो पत्ते गिरते हैं ना, फिर नए पत्ते आ जाते हैं, तो ये बिहेवियर टेम्पररी होता है, फिर ये ठीक हो जाता है थोड़े दिन के बाद, दो चार साल के बाद जैसे ही वो एज निकलेगा वो ठीक भी हो जाएगा, बल्कि ज्यादा मैच्योरिटी के साथ वो फिर करेगा।
जी। हम्म।
तो उस वक्त उनको कंफर्ट करना है, वो ये करना है कि उन, वो तो प्रॉब्लम में है लेकिन आप तो नॉर्मल है, तो जो नॉर्मल है उसका ये ड्यूटी बनता है कि वो उनके साथ आ, किस तरह से बिहेवियर पैटर्न डिजाइन करे, किस तरह की बातें करे, कितना छूट दें, कितना उसको थोड़ा सा एक कंसेशन दे हमारे बिहेवियर पे।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो उस काउंटिंग मत करिए उस वक्त, उस बिहेवियर काउंटिंग मत करिए। आप जानते हैं एक, एक पैच से वो गुजर रहा है, ट्रांजिशन पीरियड से गुजर रहा है, तो उस वक्त माँ बाप को समझना चाहिए कि इस वक्त अगर ऐसा ये जो कर रहा है इसका कारण ये है और इसलिए हम उसके साथ क्या जॉय दे सकते हैं, कितना हम बॉन्डिंग कर सकते हैं, उससे वो बिहेवियर ठीक हो जाएगा।
जी। जी सर, कई बार ऐसा होता है ना कि लाइफस्टाइल की वजह से भी एडिक्शन का जो असर है वो हमें नजर आता है, तो लाइफस्टाइल में भी क्या कोई चेंज करके हम एडिक्शन से बच्चे को दूर कर सकते हैं?
हंड्रेड परसेंट। देखिए, आप लाइफ स्टाइल क्या होता है कि जो zero to ten years twelve years होता है वहां पर हम लाइफ स्टाइल बना बनवा सकते हैं, लेकिन चूंकि होता है कि जीरो टू फाइव ईयर और फाइव टू टेन ईयर्स में हमारा लाइफ स्टाइल अलग होता है, लेकिन जैसे ही हमारा बारह चौदह साल के हम आते हैं तो इसके बाद हमारा लाइफ स्टाइल एकदम अलग हो जाता है, तो एकदम से वो हम उसको पकड़ लेते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो उसमें अगर हम रूटीन बना दें, एक टाइम टेबल, अगर हम टाइम टेबल बना दें लाइफ स्टाइल का, तो वो टाइम टेबल नहीं होने के कारण ऐसा होता है।
जी।
जैसे बच्चा स्कूल से आ गया, फिर वो मोबाइल पकड़ लिया, फिर वो पांच घंटा मोबाइल है, चूंकि बीच में कहीं और इंटरसेप्शन नहीं है, तो अगर हम ऐसा रूटीन बना दें कि बच्चा स्कूल से आएगा तो थोड़ा रेस्ट करेगा, इसके बाद कुछ खाएगा, इसके बाद सोएगा, और सोने के बाद की एक्टिविटी क्या होगी, आप फिर पढ़ाई में ला दोगे तो फिर वो नहीं पढ़ना चाहेगा, हाँ बोरियत आएगी।
हम्म। हम्म। बोरियत आ जाएगी उसे।
तो उसमें थोड़ा आउटिंग का एक बिहेवियर हो, एक खेल हो, जहां फ्रेम बदलना चाहिए।
जी।
तो अगर आप एक ऐसा लाइफ स्टाइल डिजाइन करेंगे जिसमें फ्रेम बदल रहे हैं, पीपल बदल रहे हैं, एक्टिविटी बदल रही है, फ्रेम, पीपल एंड एक्टिविटी, अगर हम बदलते रहेंगे हर एक घंटे पर, तो शायद जो चीज़ों का एडिक्शन है वो नहीं आएगा।
हम्म। जी। जी। सर ये जो एडिक्शन वाला प्रोसेस होता है वो बहुत लंबा होता है, एक दिन में तो किसी को लत लगती नहीं, बहुत लंबा पीरियड होता है और उस समय पेरेंट्स स्ट्रेस आउट नहीं कर पाते, फिर वो लत में लग जाते हैं बच्चे। अब मान लीजिए पेरेंट्स को पता चल गया कि हमारे बच्चे में ये बुरी आदत लग चुकी है, तब फिर पेरेंट्स की क्या भूमिका होगी?
अब जैसे मान लीजिए आपने देखते कि आपका बच्चा अगर पाँच घंटे मोबाइल में बैठता है तो अब जितने दिन में इसने ऐसा पाँच घंटे में पहुंचा था, अब वैसे ही डाउन करेंगे हम धीरे धीरे, four hours, three hours, two hours, one hour.
हम्म। जी।
लेकिन अगर आप ये बोलोगे कि आप पांच घंटे से थोड़ा कम देखो, वो नहीं मानेगा।
हम्म।
अब आपको एक ऐसी एक्टिविटी लेकर आनी है जो उसका पंद्रह मिनट का अटेंशन छीन ले।
हम्म।
जैसे मोबाइल देखने से पहले क्या कर रहा था, वो बैठा हुआ था, अब मोबाइल पे आया है, तो उस जो बैठा हुआ था मोबाइल ने उसका अटेंशन खींचा था।
हम्म।
अब कोई और चीज जो ज्यादा ह्यूमरस हो, ज्यादा ग्लैमरस हो, ज्यादा एंटरटेनिंग हो, ज्यादा रिफ्रेशिंग हो, ऐसी चीज जो उसके कुछ मिनट चोरी कर ले, छीन ले मोबाइल से।
जी। हम्म। जी।
तो अगर मान लीजिए एक बच्चा आपका टीवी देख रहा है और मैंने उसको कोई ऐसी बात बताई कि दस मिनट के लिए वो टीवी देखना छोड़ दिया, तो मैंने छीनना चालू कर दिया।
हम्म।
अब अब उसका एडिक्शन, ये ये जो बातें मैं जो बता रहा हूँ वहां पर आना चालू हो जाएगा उसका।
जी।
तो उसमें जितना आप फिजिकल इंटरफेरेंस करेंगे, जितना बातचीत करेंगे, जितना एक्टिविटी डिजाइन करेंगे अलग अलग तरह की, तो पांच घंटे तक पहुंचा है तो अब आपको शायद हो सकता है कि पांच तीन साल में ऐसा हुआ है आदत फ्रेम, तो आगे एक साल छह महीना लग जाएगा उसके धीरे धीरे आदत कम होने में।
हम्म।
पूरा तो खत्म नहीं होगा, पांच घंटे से वो एक घंटे में आ जाए तो स्टॉप कर दीजिए, क्योंकि उससे भी जीरो तो नहीं हो पाएगा, उतना ही हो पाएगा।
जी।
इसके बाद जो चार घंटे आपने इसको कहीं और डालनी है, वो कौन सी चीज है, वो उसके नेचर से मैच करनी चाहिए, उसके खुशी से मैच करना चाहिए, जॉय से मैच करना चाहिए, ऐसा चीज जो उसको जॉय ड्राइव करे, तो फिर ऐसा हो सकता है।
हम्म। हम्म। जी सर, आजकल के बच्चों में एक चीज बहुत ज्यादा बढ़ गई है, वो है एग्रेसिवनेस, और उसके साथ साथ वो पसंद भी ऐसी चीजों को करते हैं जिसमें बहुत ज्यादा एक्शन हो, मार धाड़ हो, वो चीजें उनको बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करती है और वो उनकी बॉडी लैंग्वेज में भी नजर आती है। इवन उसी तरह की चीजें वो देखना भी पसंद करते हैं। तब पेरेंट्स बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं कि बच्चे का इंटरेस्ट इस तरफ की चीजों में क्यों जा रहा है, तो उसके लिए आप किसे जिम्मेदार मानते हैं?
देखिए, आप देखिए, हमारे जॉइंट फैमिली थी तब भी बच्चे दौड़ रहे, भाग रहे थे, मार कर रहे थे, तो वो रुक गया ना, वो एक्टिविटी उनके दिमाग में थी, बच्चों को चाहिए, बच्चे बहुत चंचल होते हैं, एक्टिव होते हैं, तो उनको एक्टिव अगर आप बिठा देंगे एक जगह तो अब बच्चा बैठ गया, तो अब बैठ के उस जो एक्टिवनेस चाहिए इसका बॉडी का, वो तो नहीं आ रहा है बैठने से, तो अब वो क्या कर रहा है, वो ऐसी फिल्म देख रहा है जिसमें मार धाड़ हो, जिसमें ऐसा कुछ चल रहा हो, ताकि उसके ब्रेन में वो एक्टिविटी इंटरप्रेट हो।
हम्म। जी। हम्म। जी। ओके। हम्म। होती रहे।
हाँ, तो इसलिए आपको क्या चाहिए कि उनको स्पेस, क्योंकि हमारे पास आंगन भी नहीं है, स्पेस भी नहीं है, तो हम अगर उसके लिए प्लेग्राउंड या स्पेस या छत में या चार पांच बच्चे मिलके अगर दौड़े भागे तो ये फिर नहीं देखेंगे ऐसी फिल्में, क्योंकि उनका वो जो वो जो हार्मोन्स है वो यहाँ पर सिक्रेट हो जाएगा।
हम्म। जी। बिल्कुल, मतलब उन्हें वो यूज करने दिया जाए, बचपन में उस तरह के खेल खेलने भी दिए जाएं ताकि वो जो उनके दिमाग में बैठी चीजें हैं वो बाहर निकल सके।
राइट,
सर एक और सवाल मन में आ रहा है, आमतौर पर होता ये है कि हम बहुत टोकते हैं बच्चे को, तुम्हारे में तो यही आदत है, और कई बार तो इंसल्ट भी फील करते हैं बच्चे। आजकल छोटे छोटे बच्चों को भी ऐसा लगता है कि पब्लिक प्लेस में उनकी कमी ना बताई जाए, फिर क्या किया जाए?
ये जो टोकते हैं आप है ना, तो ये तो टोकन है कि वो ठीक नहीं होगा, ये मान के चलिए आप जितने टोकेंगे वो उतना स्ट्रेस होगा, और जितना स्ट्रेस होगा वो उतना गलत काम करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें टोकना नहीं है ना रोकना है, हमें उससे ऐसी एक्टिविटी लेकर आनी है जिसमें वो इन्वॉल्व हो जाए। जैसे टीवी, टीवी हमारी इन्वॉल्वमेंट तो लिया है ना।
हम्म।
देखिए आप सोचिए अगर कोई आदमी बहुत बोर हो रहा है कमरे में बैठ के तो उसको टीवी एंटरटेन तो करता है ना, लेकिन जब ये ज्यादा करता है, ज्यादा वो एडिक्ट हो जाता है, तब हम बोलते हैं कि ये भरा हुआ है, लगा हुआ टीवी पे, लेकिन उसका कुछ समय तो उसको अच्छा मिला था ना।
जी। हम्म। जी। हम्म।
इस तरह से हमें भी चाहिए कि हमारी कम्युनिकेशन या हमारा कोई ऐसा एक्टिविटी या हमारी आउटिंग, सबसे अच्छा है आउटिंग।
हम्म।
पेरेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने बच्चों को कार में डालिए, स्कूटर में बैठाइए और सीधे ले जाइए बाहर नेचर में।
हम्म। हम्म।
जितना ज्यादा नेचर में जाएंगे ये सारे एडिक्शन से बच्चे बाहर आ जाएंगे। हाँ, और या तो फिर ग्रुप एक्टिविटी या फिर थिएटर, ड्रामेटिक्स, है ना, आर्ट, म्यूजिक, संगीत, आ, ये जो हॉबी हो सके, हाँ, उसमें आप भेजिए बच्चे को।
जी। मतलब कोई भी हॉबी हो सकती है जो बच्चे का इंटरेस्ट हो। जी।
तो जहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स ना हो, जहां मशीन्स ना हो, जहां मैनुअल हो, जितना वो मैनुअल एटमॉस्फेयर में रहेंगे तो उतना वो एडिक्शन से बचेंगे।
हम्म हम्म। जी। जी। अच्छा, कुछ बच्चों की ये आदत होती है सर, उन्हें ना अपने तरीके से रहना बहुत अच्छा लगता है, और अगर हम आज की जनरेशन की बात करें तो वो टोका टाकी तो बिल्कुल पसंद नहीं करते। फिर अगर हम सोचते हैं इसमें कि वो फैमिली फंक्शंस में भी इन्वॉल्व हों, हमारे साथ चलें, पर वो इंटरेस्ट नहीं लेते, फिर कैसे इंटरेस्ट जनरेट किया जाए, कैसे उनको समूह का हिस्सा बनाया जाए?
वेरी गुड, गुड। देखिए फैमिली फंक्शन में कौन होता है, लोग होते हैं ना, तो वो लोगों से नहीं जुड़ेंगे तो फंक्शन में भी नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
आप अपने दोस्त की पार्टी में क्यों जाते हैं? पार्टी से नहीं जुड़े आप, आप दोस्त से जुड़े।
जी।
तो वो इंसिडेंट और इवेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, उस इवेंट में जो पर्सन है वो इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
अगर उस पर्सन से आप इनको बात कराते, कम्युनिकेट कराते, क्योंकि हम रिश्तेदारों से कई कई दिन बाद बच्चे बच्चे तो बात नहीं करते, चार चार पाँच महीना बात नहीं करते, तो इसलिए उनके इवेंट में वो इंटरेस्ट नहीं लेंगे, ठीक है ना।
जी। हम्म। जी।
तो उन लोगों से भी बात करें, जब भी आप फोन में बात करें अपने रिश्तेदारों से, तो एक बातचीत इनसे भी कराइए, बच्चों से भी कराइए।
हम्म।
और वो रिश्तेदारों का फर्ज होता है कि बच्चे को मोटिवेट करे, अच्छा बोले, उसकी तारीफ करे, तो बच्चे जुड़ जाते हैं।
जी बिल्कुल।
ये बड़े मासूम होते हैं, बड़े इनोसेंट होते हैं। तो जितना आपको जो प्यार देगा, जो उनको बिना बिना कंडीशन के प्यार देगा, हाँ कंडीशन से प्यार नहीं चाहिए उन्हें, बिना कंडीशन के, बिना डूज एंड डोंट के प्यार देगा, वो आपके साथ जुड़ जाएंगे।
जी। हम्म। जी। जी सर, कई बार ऐसा होता है ना कि बच्चे को खुद भी फील होने लगता है कि अ, उसके अंदर जो लत लगी हुई है वो खराब है और वो उससे बाहर निकलना चाहता है, तब फिर फैमिली और फ्रेंड सर्कल की क्या भूमिका होगी?
अब पहली बात देखिए, अगर अगर ये आपके हाथ से चीजें बाहर हो गई हैं तो फिर डेफिनेटली ये जो दिल है कि मानता नहीं और दिमाग है तो जानते ही नहीं है कुछ।
हम्म। हम्म। जी।
तो सबसे बड़ी बात है कि इसको आपको एक सपोर्ट तो लेना पड़ेगा, किसी मनोवैज्ञानिक का, किसी साइकेट्रिस्ट का, साइकोलॉजिस्ट का आपको मदद लेना ही पड़ेगा। अगर ये कंडीशन हो गया है या थोड़ा क्रॉनिक हो गया है, कंपल्सिव हो गया बिहेवियर, कि ऐसा करना ही पड़ रहा है उसको, टीवी देखना ही पड़ रहा है, तो कंपल्सिव हो गया, तो इस वक्त आप नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। जी।
आप कोशिश भी मत करिए, आप एक मनोवैज्ञानिक के पास ले जाइए, वो उसके साथ बातचीत करेगा, उसको समझेगा, फिर वो आप उसको कॉपरेट करिए। जिस तरह का माहौल, आप सिर्फ अच्छा माहौल दे सकते हैं।
जी।
अगर आप अच्छा माहौल दे देंगे तो शायद आप ठीक कर पाएंगे, लेकिन आपकी बातचीत और आपके डूज एंड डोंट और आप ये बोलेंगे कि ये अच्छा नहीं, ये खराब है, उसका ब्रेन अभी कुछ सुनने को तैयार नहीं, ना कुछ समझने को तैयार है वो, क्योंकि कंपल्सिव एडिक्शन हो गया है।
हम्म। जी। जी सर, कई बार तो ऐसा बच्चों में ही नहीं, हमने बड़ों में भी देखा है, बड़ों का भी बिहेवियर बहुत तेजी से चेंज होता है और बहुत सारी जगहों पर वो भी कहीं-कहीं एडिक्शन का शिकार हुए हैं। तो अब अगर बड़ों को ये लगता है कि वो एडिक्शन का शिकार हैं या बच्चों की नजर में आ रहे हैं, तब भी वो उससे बाहर निकलना चाहते हैं, तो उनकी क्या भूमिका होगी?
तो जब बड़े हो गए हैं और आप कितने भी बड़े हो गए हैं, लेकिन आप भी इसको हैंडल नहीं कर पाएंगे, बिहेवियर को हैंडल नहीं कर सकते आप।
हम्म।
You need a support. तो या तो आप अगर अपने आप अपने नई टीम के साथ दोस्ती बनाइए, नए लोग से दोस्ती करिए, नई हॉबी क्रिएट करिए, नई जगह जाइए, घूमिए फिरिए, खाना खाइए, और इसके अलावा मनोवैज्ञानिक से पास जाइए, साइकेट्रिस्ट के पास जाइए, या फिर थोड़ा अपने से कम उम्र के बच्चों के साथ खेलिए, जानिए शायद।
हम्म।
और आप देखेंगे कि वो लोग का जो हैंडलिंग, प्रॉब्लम हैंडलिंग बहुत अलग है, उनको वो टेंशन नहीं होता, वो एकदम मस्त रहते हैं।
हम्म।
शायद उनको देखकर आप भी उनकी तरह बन, बन सकते हैं। तो बच्चों के साथ खेलने से भी फायदा हो सकता है, या टीम में खेलने से।
जी।
ये बड़े लोग हैं, आठ दस लोग हैं, तो ये आठ दस की टीम बनाए, वॉलीबॉल खेले, घूमने जाए, साथ में घूमने जाएं, ड्राइव करें, लॉन्ग ड्राइव, लॉन्ग ड्राइव भी बहुत आपको मदद करता है एडिक्शन से बाहर आने में।
हम्म। हम्म। जी। जी। आ, सर, कुछ लोगों में एडिक्शन इस तरह का होता है कि वो खुद को नुकसान पहुंचाते हैं या सामने वाले को नुकसान पहुंचाते हैं। ये छोटों में भी दिखता है, बड़ों में भी दिखता है। तो ये जो खुद को तकलीफ देने वाली परंपरा है या दूसरों को तकलीफ देने की परंपरा है या चीज सामान तोड़ने की परंपरा है, ये जो एडिक्शन का ही एक स्वरूप है, इसको कैसे रोका जा सकता है?
नुकसान तक अगर आप पहुंच गए, हर्ट और हार्म कर रहे हैं, तो ये तो बहुत आख-, बहुत आगे की स्टेज हो गई।
हम्म। जी।
उसके पहले ही आपको मनोवैज्ञानिक पर जाना था। अब ये स्टेज में you need a psychiatrist, you need a psychiatrist.
ji.
अगर आप हार्म कर रहे हो तो आप you need a psychiatrist, psychologist से भी ऊपर जाना पड़ेगा, you have to go to psychiatrist, qualified doctor. तो, तो वहां पर आपको वो कुछ एक्सरसाइज, कुछ वो अपने साथ कुछ आवर्स बिताएगा, कुछ कंडीशनिंग करेगा आपके ब्रेन को। ये आप संभाल नहीं पाएंगे। अगर यहां तक पहुंच गए हैं वो वहां तक तो आपको जरूर जाना चाहिए।
हम्म।
आपको मैं कोई सलाह नहीं दूंगा, आपको एक ही सलाह दूंगा, मनोचिकित्सक, मनोवैज्ञानिक।
जी। आ, सर, आपने बता दिया कि जब बिल्कुल नियंत्रण से बाहर सारी चीजें हो जाएं तब हमें साइकियाट्रिस्ट के पास जाना है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जब हमको ऑब्जर्वेशन से ये समझ में आ जाता है कि कुछ चीजें तो हैं जो लाइफ में गड़बड़ चल रही हैं, तब क्या मेडिटेशन, योगा या ध्यान, जब हम इस तरफ की ओर रुख करते हैं तो क्या हम स्वयं पर नियंत्रण रख सकते हैं? आपको क्या लगता है?
राइट, देखिए अर्ली स्टेज में ये तो कंडीशन आ गई तो बहुत बुरी बात है, वो तो खराब बात है कि बहुत कंडीशन खराब हो गई तो आप साइकियाट्री पर जा रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
अगर आप पहले गए होते तो एक सेशन में ठीक हो जाते।
जी।
अब होता है कि आपको ड्रग्स भी लेना पड़े, दवाइयां भी लेनी पड़े, अब तो उसके पहले पहले चले जाइए।
हम्म।
योगा, मेडिटेशन, स्पोर्ट्स डेफिनेटली मदद करता है, लेकिन वो अर्ली स्टेज में करता है।
जी।
लेकिन जब ये सीवियर स्टेज आ जाता है तो वो एक पार्ट हो सकता है, लेकिन सब कुछ नहीं कर पाएगा।
हम्म।
You need drugs, you need.
मेडिकेशन। तो उसके लगने के पहले देखिए मैं क्या बोला, पहले बोर्डम आएगा, फेलियर आएगा, आइसोलेशन आएगा,
मतलब एकाएक तो बच्चा कभी जाएगा ही नहीं।
ये सिम्टम देगा वो पहले, तो वो शुरुआत के सिम्टम में अगर आप पकड़ लेंगे तो वहां तक बात पहुंचेगी नहीं।
जी। हम्म।
इसलिए पेरेंट को बहुत, देखिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर मैं एक एक गुड मदर को डिफाइन करता हूँ, is a good mother.
जी। hmm. जी।
अगर एक एक गुड मदर वो है जिसको मैं जब पूछूं, मैं अगर बारह बजे पूछा कि बच्चा कहाँ पर है, तो उसको पता होना चाहिए कि मेरा बच्चा इस वक्त किसके साथ कहाँ पर खेल रहा होगा या किसके घर में होगा।
हम्म। जी।
She must know. देखिए आपका बच्चा आउट ऑफ कवरेज एरिया है और मोबाइल कवरेज एरिया में है, आपको बड़ी चिंता कि मोबाइल कवरेज एरिया से बाहर मत जाए, लेकिन बच्चे कवरेज एरिया से बाहर चले जा रहे हैं, आपको इसकी चिंता नहीं है। मैं कहता हूं कि जो ये जो चौदह साल की बाद की जो उम्र है, ये बड़ी खतर, इसमें बहुत वॉच करना है, बहुत वॉच करना है, बहुत वॉच करना है।
बिल्कुल। हम्म। जी।
और मैं सभी लोगों से कहूंगा कि इंडिया में हमारी आदत नहीं कि हम मनोवैज्ञानिक के पास जाएं, लेकिन यूएस में, यूके में, बड़े देश में, डेवलप कंट्री में लोग छोटी छोटी बातों के लिए भी चले जाते हैं, तो उनको एक सेशन में ठीक हो जाते हैं।
हम्म।
क्योंकि देखिए अगर दो तीन साल आपका खराब गया तो क्वालिटी ऑफ लाइफ आपकी हैम्पर हो गई ना। क्यों जाना चाहिए?
हम्म।
क्योंकि आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ हैम्पर हो जाएगी। अगर आप पहले चले गए एक सेशन ले लिए तो आपकी लाइफ बहुत अच्छे से आप एंजॉय कर पाएंगे। क्योंकि इस तरह के एडिक्शन, इस तरह के बिहेवियर, इस तरह के कंपल्सिव बिहेवियर या क्रॉनिक बिहेवियर आपकी जिंदगी को पूरी तरह से खत्म कर देते हैं, निचोड़, इसका एंटरटेनमेंट और जॉय निकाल लेते हैं।
जी। हम्म।
इसलिए बहुत जरूरी है कि आप समझदारी से काम करिए। आपको लगता है कोई मैटर पे आप बहुत गुस्सा हो रहे हैं या आप रिएक्ट नहीं कर रहे हैं या आप शीतल पड़ जा रहे हैं या आप बहुत ज्यादा दुख ले ले रहे हैं या इमोशनल हो रहे हैं, ये सारे सिम्टम बहुत सारे ब्रेन देगा आपको।
हम्म।
जहां जहां पर आपका जॉय ऑफ लाइफ खराब हो रहा है वहां you need a psychiatrist, you need a psychologist.
जी। अच्छा, कौन सी सिचुएशन ऐसी होगी जो प्री सिम्टम कहलाएगी अगर एडिक्शन का हम पार्ट बन रहे हैं तो ऐसी कौन कौन सी चीजें जिससे कि बच्चा पहले ही संभल जाए कि भाई अब कोई गलत आदत मुझ में लग सकती है, तो वो कब और किस तरीके से उसे समझे और कब फिर उसके लिए सबसे अच्छा कम्युनिकेट करने वाला पर्सन कौन सा होगा, किसको वो अप्रोच करे?
अब देखिए ऐसा है कि एक तो माँ बाप को ध्यान रखना है इस बात को, समाज को भी ध्यान रखना है। समाज, क्योंकि माँ बाप कितने दूर तक आंख, टेलीस्कोपिक आइज तो नहीं है ना, तो कितना देखेंगे।
हम्म। जी।
तो इसलिए हमारे पूरी, हमारे उस जमाने में देखिए जो बाहर बैठा रहता था वो अंकल डांट देता था बच्चे को, आज नहीं डांट सकता, माँ बाप लड़ देंगे, राइट।
हम्म।
लेकिन वो एक तरह की मॉनिटरिंग थी पूरी, हमारे बुजुर्ग मॉनिटरिंग कर रहे थे।
जी बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि हमारे पूरे मोहल्ले और सब हर बड़े आदमी की, जो आप, अगर आपसे कोई छोटा है और आप उनको कोई देखते तो आप उसको मोटिवेट करिए, समझाइए, तो उसके उसको लगेगा कि हमारे लोगों को बहुत लोग मोटिवेट कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
डांटिए मत, निगाहें मतलब चित्रगुप्त होते हैं ना, कैमरा, हिडन कैमरा, चित्रगुप्त वही है। तो ये सब चित्रगुप्त थे हमारे बुजुर्ग उस जमाने में, जो हिडन कैमरा था, जो देखते थे कि बच्चा क्या कर रहा है, उसको मोटिवेट करते थे।
जी बिल्कुल। जी। जी, यानी कि समाज का सदस्य होने के नाते ये हम सबकी नैतिक जिम्मेदारी है।
हमारा फर्ज है, हमारा फर्ज है कि आप अच्छा स्वास्थ्य बना सकते हैं।
जी।
आप जहां जिस बच्चे को आप गार्डन में, पार्क में, जहां भी देख रहे हैं अग्रेसिव ड्राइविंग कर रहे हैं, रोक के थोड़े से बात करें, पहले उस दोस्ती का उसका नाम पूछें, उसकी एक तारीफ करें और उसको फिर बताएं कि ड्राइविंग ऐसे थोड़ा प्रॉब्लम है।
हम्म। जी।
तो फिर लगेगा कि नहीं समाज, क्योंकि हर बच्चा हाँ मनोवैज्ञानिक बन नहीं जा पाएगा।
सबका हाँ इन्वॉल्वमेंट है।
ये अर्ली सिम्टम है जो ठीक कर देंगे तो समाज ठीक हो जाएगा।
जी। जी बिल्कुल, और इस तरह से थोड़ी थोड़ी सी सतर्कता हमारे समाज को सुरक्षित रख सकती है, हमारे बच्चों को सुरक्षित रख सकती है।
राइट।
सर एक सवाल और है, बहुत सारे लोगों के अंदर ना ये एक एडिक्शन और होता है जो नाखून चबाने का, बहुत देर तक नाखून चबाते हैं वो, तो ये जो एडिक्शन है वो किसी तरह के फियर को लेकर होता है या सेल्फ कॉन्फिडेंस कम होने की स्थिति में होता है?
अब एक माइंड जो है ना, ब्रेन में क्या हो रहा है, इनका इनका ब्रेन कहीं सोच रहा है, कुछ लोगों का थिंकिंग हो जाता है।
हम्म।
हालांकि ये इतना नुकसान नहीं है, बस ये है कि नेल जो है ना इसको काटे रहें।
जी।
नेल जो है ये इतना नुकसान तो कुछ नहीं पहुंचाता है, बस नेल कटा रहे तो क्या होता है, कुछ गंदगी ना जाए तो इन्फेक्शन वाला वगैरह, तो इसमें कुछ नुकसान नहीं, लेकिन कुछ लोगों की आदत बन जाती है कि नेल काटते काटते सोचते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो ना वो एक काम करें, उनको ना एक पेन पेंसिल डायरी लिखने बोलिए, तो जब वो राइटिंग करेंगे ना तो थॉट भी करेंगे और लिखेंगे भी, तो इससे नेल बाइटिंग वाली हैबिट खत्म हो जाएगी।
जी। जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छे तरीके से बता दिया कि नेल बाइटिंग से हम कैसे बच्चों को सुरक्षित रख सकते हैं, कैसे उनकी वो आदत छुड़ा सकते हैं, उनको कुछ क्रिएटिव वर्क दे दिया जाए, खासतौर पर राइटिंग का, जिससे कि उनकी उंगलियां जो हैं वो बिजी रहें। सर अब ये जानना है कि मान लीजिए कि अगर हमारे बच्चों में कोई ऐसा फ्रेंड सर्कल है उसका कि जिसमें एक व्यक्ति के अंदर कोई बुरी लत है, तो कई बार पेरेंट्स ना वहां पर बहुत टेंशन में आ जाते हैं कि उसकी लत हमारे बच्चे में ना लग जाए, तब क्या होगा वहां पर एज अ पेरेंट्स, वहां पर पेरेंट्स की क्या भूमिका होगी?
वहां पर सारे पेरेंट्स मिलकर उस बच्चे के लिए काम नहीं करेंगे, सारे पेरेंट्स मिलकर एक हो जाएंगे और ये चाहेंगे कि उसको आइसोलेट कर दे उस बच्चे को।
हम्म। जी।
अब वो बच्चा जो जैसा जैसे कोरोना चला था, एक आदमी को हो गया तो आप दूर हट गए, लेकिन कोरोना तो वहीं बैठा है ना।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो व्हाट इज इंपॉर्टेंट कि वो जो बच्चा सोसाइटी में बैठा है वो तो मिलेगा ही ना, आज ही तो कल मिलेगा, रात के मिलेगा, दिन में मिलेगा।
जी।
तो आप सबको फर्ज बनता है कि उस बच्चे के लिए आप सब मिलकर काम करें, लेकिन ऐसा होता नहीं है।
हम्म।
आप उस बच्चे को आइसोलेट कर देते हैं, लेकिन वो बच्चा वहीं पर तो है ना, उसी सोसाइटी में है ना।
जी।
तो इसलिए ये प्रॉब्लम है कि अगर आपने देखा कि दस में से एक बच्चा ऐसा है तो ये नौ पेरेंट्स का काम बन रहा है कि उस बच्चे को प्यार दें, उसको सपोर्ट करें, उसके माँ बाप से बात करें और सारे बच्चों को भी हेल्प लें, और क्योंकि वो टीम से बाहर नहीं जा पाएगा, आप रिजेक्ट नहीं कर पाएंगे उसको, क्योंकि वो कम्युनिटी का एक हिस्सा है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
तो उसके लिए सब मिलकर काम करेंगे तो बहुत जल्दी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा।
जी बिल्कुल, और उसे हमें छोड़ना भी नहीं है, एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते वो भी हमारी जिम्मेदारी है और उसकी बुराइयां भी खत्म करने की जिम्मेदारी हमारी है।
छोड़ना बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं जी, बिल्कुल।
इतने महत्वपूर्ण विषय में हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दर्शकों, हम आशा करते हैं कि आपने जो कुछ भी सुना, आज जो कुछ भी समझा, अगर कोई बुरी लत लग गई है तो समाज के जिम्मेदार नागरिक होने की वजह से हमारे ये कर्तव्य है कि हम उस बुराई को जड़ से मिटा दें और एक खूबसूरत वातावरण बनाकर रखें ताकि आने वाला भविष्य उज्जवल रहे। किसी और विषय के साथ होगी आपसे मुलाकात, तब तक कीजिए थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार। नमस्कार।